तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class का non hindi पढ़ने वाले हैं। आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि 10th class का non hindi जिस चैप्टर तक मैं स्टॉप की थी उसके आगे का चैप्टर बनाइए फटाफट, जल्दी से अपलोड कीजिए। बहुत ज़्यादा आप लोग कमेंट कर रहे थे, तो फाइनली आप लोग के कमेंट के बेस पर आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class का non hindi यानी कि जो स्टूडेंट 10th class में उर्दू सब्जेक्ट को लिए हैं, यानी कि उर्दू वाले स्टूडेंट का ये हिंदी आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसको हम लोग कहते हैं non hindi या फिर अहिंदी। ठीक है, 10 चैप्टर तक पढ़ाकर मैं स्टॉप की थी। आज के इस वीडियो में हम लोग 11 से लेकर 14 चैप्टर तक, यानी कि टोटल 4 चैप्टर इस एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। इसीलिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कम समय में चारों के चारों चैप्टर को आप लोग कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो इसीलिए अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। और आप यूँ कह सकते हैं कि ये जो चारों चैप्टर है, इन चारों चैप्टर से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखकर निचोड़ निकाल कर फिर आप लोगों के बुक को मतलब पूरा निचोड़ निकालने के बाद जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हर एक चीज़ मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। मतलब समझिए कि चारों चैप्टर का ये निचोड़ है। चार चैप्टर को एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं और बहुत ही कम समय में। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम लोग प्रत्येक चैप्टर को एकदम विस्तार से पढ़ें, एकदम विस्तार से, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका भी उपाय है हमारे पास। मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। जी हाँ, इसके पिछले वाले सेशन में एकदम वन बाई वन करके हर एक चैप्टर को अलग-अलग वीडियो में आप लोगों को पढ़ाई थी एकदम विस्तार से। तो प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करेंगे, आप लोगों को प्रत्येक चैप्टर का एक सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप लोग चाहते हैं एकदम विस्तार से पढ़ना कि एक चैप्टर को हम लोग एक वीडियो में कंप्लीट करें, फिर अगले चैप्टर को एक वीडियो में, फिर अगले एक चैप्टर को एक वीडियो में, तो आप लोग वहां से जाकर एकदम विस्तार से पढ़ सकते हैं। खैर, आज के इस वीडियो में हम लोग चार चैप्टर को एक साथ कंप्लीट करने वाले हैं और थोड़ा शॉर्टकट लेकर चलेंगे, लेकिन हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करेंगे, एक भी इंपॉर्टेंट पॉइंट छूटेगा नहीं। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोग स्टार्टिंग में ही लाइक शेयर दबा कर कर दें। Now without any delay let's go to start. सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे ग्यारहवां चैप्टर, जिसका नाम है कबीर के पद। 10th class के non hindi का ग्यारहवां चैप्टर है। क्या नाम है? कबीर के पद, जो कि एक कविता है, पद है मतलब कि। और इस कविता के, इस पद के राइटर कौन है? kabeerdas। तो इसमें जितने भी दो पद दिए गए हैं, प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं अर्थ बता देती हूँ, क्योंकि इसमें है ही क्या। कबीर के दोनों पद में जो जो बातें बताई गई हैं वो मैं आप लोगों को पढ़ा दे रही हूँ। कबीर भक्ति काल के अप्रितम भक्त कवि थे। याद रखिएगा, kabeerdas जो है ना भक्ति काल के कवि थे। ये हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव में पूछ दे, और उन्होंने अपने रचना के माध्यम से भक्ति के नाम पर व्याप्त बाह्य आडंबरों एवं व्यर्थ अनुष्ठानों पर करारा प्रहार किया है। देखिए, मैं आप लोगों को बता दूं कि पहले, पहले पद में, जैसे कि कबीर के पद में दो पद आप लोगों को पढ़ना है, इस चैप्टर में दो पद दिया गया है। तो पहले पद में जो है ना kabeerdas किस चीज़ के बारे में जिक्र किए हैं, किस चीज़ के बारे में चर्चा किए हैं, तो याद रखना है पहले पद में kabeerdas जो है ना वो ये बताने की कोशिश किए हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी भी एक चीज़ को ठान लेते हैं, कोई भी एक डिसीज़न ले लेते हैं, तो फिर वो अपने डिसीज़न पर अड़े रहते हैं, ठीक है। कितना भी साबित कर दो, प्रूफ दिखा दो कि भाई तुम्हारा डिसीज़न गलत है, लेकिन फिर वो अपना मतलब राय ही नहीं बदलते, अपना डिसीज़न ही नहीं बदलते हैं, ठीक है, अपने बात पर अड़े के अड़े ही रहते हैं, ठीक है। ये पहले पद में बताए हैं। और दूसरे पद में kabeerdas चर्चा किए हैं अल्लाह, ईश्वर, भगवान के बारे में कि कहीं ऊपर वाले को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, अगर दिल से ढूंढा जाए, अगर आपका मन सच्चा है, पाक है, साफ़ है, देन आप लोगों को भगवान, अल्लाह, ईश्वर को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। कण कण में ईश्वर है, कण कण में अल्लाह है, कल कण कण में भगवान है, ठीक है। यही बात है दूसरे पद में। तो चलिए पढ़कर मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। पहला पद है कि मेरा तेरा मनुआ कैसे एक होई रे, मैं कहता हो आखिन देखी, तू कहता है कागद की लेखी। यहाँ पर राइटर जो है kabeerdas, वो क्या बोल रहे हैं कि मेरा तेरा मनुआ कैसे एक होई है, यानी कि मेरा तेरा मन कैसे एक हो पाएगा। मैं कहता हूँ आखिन देखी और तू कहता है कागज़ की लेखी। मैं कहता हूँ कि मैं खुद अपनी आंखों से देखा हूँ और तुम कागज़ की लिखे हुए पर विश्वास कर रहे हो, तो किस तरह हमारा और तुम्हारा मन एक जैसा हो सकता है। मैं कहता सुरजावन हारी, तू रखे हो उलझाई रे, मतलब मैं सुलझाने की कोशिश करता हूँ और तुम उलझा देते हो। मैं बार बार सुलझाता हूँ और तुम उलझाने में लगे रहते हो। मैं कहता हूँ जागत रहियो, तू रहता है सोई रे। लो भाई, मैं कहता हूँ तू जागत रहियो और तुम क्या करते हो, तुम सोए हुए रहते हो। मैं कहता हूँ निर्मोही रहिए, मैं कहता निर्मोही रहिए, तू जाता है मोही रे। यहाँ पर kabeerdas बोल रहे हैं कि मैं कहता हूँ कि तुम निर्मोही रहो, यानी कि तुम अपने अंदर मोह मत रखो, क्योंकि इस मोह का फ़ायदा दूसरे लोग उठा सकते हैं। तो इसीलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम निर्मोह रहो, यानी कि अपने अंदर मोह मत रखो, लेकिन तुम जाते हो क्या मोही रहे, यानी कि तुम अपने अंदर मोह रखते हो और तुम मोहित हो जाते हो, ठीक है। जुगन जुगन सम, समुझावत हारा कहीं ना मानत कोई रे, यानी कि जुग जुग से मैं तुमको समझाते आ रहा हूँ, लेकिन को, कहीं भी कोई भी मेरा बात नहीं मान रहा है। सतगुरु धारा निर्मल बाहे वामे काया धोई रे, कहत कबीर सुनो भाई साधो तभी वैसा होई रे। यहाँ पर बोल रहे हैं kabeerdas कि अगर तुम चाहते, तुम्हारी जो भी तमन्ना है, जो भी तुम्हारी इच्छा है, तुम्हारा जो भी लक्ष्य है, अगर तुम पाना चाहते हो, तुम जैसा भी करना चाहते हो, वो तभी होगा जब तुम अपने जितने भी तुमने पाप किए ना उसको धो डालो। सतगुरु धारा निर्मल बाहे, तुम क्या करो कि अपने सारे पाप को जल में धो डालो, ठीक है। वामे काया धोई रे, और कहत कबीर सुनो भाई साधु तभी वैसा, यानी कि तुम अपने पाप को, अपने जितने भी तुमने गुनाह किए हैं, ठीक है, जितने भी गलत काम किए हैं, ठीक है, उसको धो डालो, तुम एक सच्चा मनुष्य बन जाओ, पाक और साफ बन जाओ, अपने तुमने जितने भी पाप किए उसका प्रायश्चित कर लो, तुम अपने सारे पाप और सारे गुनाहों को जल में धो डालो, देन तब जाकर जो तुम चाहते हो ना वो तुम प्राप्त कर पाओगे। ठीक है, तो ये हो गया पहला पद। अब आते हैं दूसरे पद पर। दूसरे पद में लिखे हैं kabeerdas कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, ना तो मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में। यहाँ पर बोल रहे हैं, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि दूसरे पद में ईश्वर के बारे में बात की कही गई है कि ईश्वर को कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, अगर मन सच्चा साफ है देन हर कड़ कड़ में भगवान है, कड़ कड़ में ईश्वर है, कड़ कड़ में अल्लाह है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, यानी कि ऊपर वाले कह रहे हैं कि मुझको कहाँ ढूंढ रहे हो बंदे, मैं तो तुम्हारे पास में ही हूँ। ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में, ना मैं मस्जिद में हूँ ना मैं मंदिर में हूँ ना काबा में हूँ ना मैं कैलाश में हूँ, ना तो कोनो क्रियाक्रम में ना ही जोग बैराग में। खोजी होए तो तुरती मिली हो पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भाई साधो सब सांसों की सांस में। तो यहाँ पर वही बात कहा जा रहा है, ऊपर वाला बोल रहा है कि मुझको कहाँ ढूंढ रहे हो बंदे, मैं तो तुम्हारे पास में हूँ, ना तो मैं मस्जिद में हूँ ना ही मंदिर में ना काबा में ना कैलाश में ना ही कोनो क्रियाक्रम में, मैं कहीं भी नहीं हूँ, मैं तो तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारे अंदर हूँ। खोजी हो तो तुरती ही मिली हो, यानी कि अगर तुम मन से सच्चे दिल से ढूंढोगे ना तो तुम्हें पता चलेगा कि मैं तो तुम्हारे अंदर हूँ, कड़ कड़ में भगवान है, कड़ कड़ में अल्लाह है, कड़ कड़ में ईश्वर है, तुमको कहीं बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो तुम्हारे अंदर हूँ, तुम्हारे मन में हूँ। अगर मन साफ और सच्चा है, तुम नेक हो तो खोजी हो, खोजी होए तो तुरंत ही मिले हो, यानी कि अगर तुम खोजते हो ईश्वर को तो तुमको तुरंत ही मिल जाएंगे, पल भर की तलाश में तुम्हें ईश्वर मिल जाएगा, यानी कि चारों तरफ ईश्वर ही ईश्वर, हर कण कण में तुम्हें ईश्वर दिखाई देगा। ठीक है, तो ये हो गया दूसरा पद कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, ये चैप्टर नंबर समझिए कि 11 कंप्लीट। इसमें से कोई दो लाइन नहीं तो चार लाइन उठाकर आप लोग को एग्जाम में दे देगा और बोलेगा कि इसका भावार्थ लिखिए, यानी कि अर्थ लिखिए, जो कि मैं आप लोगों को अभी बताई, तो आप लोग लिख सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत ही नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 12 का नाम है vikramshila, जो कि एक निबंध है, याद रखिएगा। vikramshila एक बहुत बड़ा विश्वविद्यालय था और इसी के ऊपर ये निबंध लिखा गया है और इसी के बारे में आप लोगों को पढ़ना है कि vikramshila विश्वविद्यालय का निर्माण कैसे हुआ और फिर किस तरह इसको मतलब ध्वस्त कर दिया गया, मतलब किस तरह इसका पतन हो गया। ठीक है, vikramshila विश्वविद्यालय किस तरह जो है ना इसका पतन हो गया और उसके बाद से इसके, इसकी खुदाई में क्या-क्या मिले हैं। ठीक है, पूरे चैप्टर को हम लोग समझ लेते हैं। और वैसे अगर इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो आप लोगों को ऐसा लगेगा कि vikramshila जो है ना खुद बोल रहा है, मैं हूँ vikramshila, मुझे भारत की अस्मिता का अभेद कवच माना जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। मेरा अतीत आज के कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से कहीं अधिक उन्नत और महत्वपूर्ण था। यानी कि वि-, विश्व-, vikramshila जो विश्वविद्यालय था ना, वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से भी कई गुणा, कई गुना बड़ा था। मेरे यहाँ आर्यभट्ट और अतीश दीपंकर सरीखे विद्वान हुए जिनके योगदान को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है, ये वही विश्वविद्यालय है जहाँ पर अतीश दीपंकर और आर्यभट्ट जैसे विद्वान पढ़ाई किए थे। सोचिए, विक्रमशिला विश्वविद्यालय में आर्यभट्ट और अतीश दीपंकर जैसे लोग पढ़ाई किए थे। और ऐसा माना जाता है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय में जो भी पढ़ने के लिए जाता था ना, वो सफल होकर ही निकलता था। ठीक है, आर्यभट्ट आप लोग जानते हैं, जीरो की खोज आर्यभट्ट ने किया था, दशमलव की खोज आर्यभट्ट ने किया था, पृथ्वी गोल है कि चपटी है ये किसने बताया था? आर्यभट्ट ही बताया था। अतीश दीपंकर खगोल विद्या के क्षेत्र में आर्यभट्ट विश्व प्रसिद्ध है, जबकि अतीश दीपंकर ने तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। अतीश दीपंकर वो हैं जिन्होंने तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। तो आप यूँ कह सकते हैं, और तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने के साथ साथ लामा संप्रदाय की स्थापना किए थे कौन? अतीश दीपंकर। तो इस तरह के महान, आप यूँ कह सकते हैं, इस तरह के विद्वान लोग जो है ना विक्रमशिला विश्वविद्यालय में पढ़ाई किए थे, शिक्षा ग्रहण किए थे। तो अगर बात कर ले विक्रमशिला जो ये विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर स्थित है, ठीक है, तो याद रखिएगा भागलपुर जिला, थाना कहलगांव, पोस्ट पतरघट्टा, गांव अंतीचक में है ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय। लेकिन अभी अगर आप लोग जाकर देखेंगे ना तो ये विक्रमशिला आप लोगों को टूटा फूटा दिखाई देगा, क्योंकि इसका पतन हो गया है, ध्वस्त कर दिया गया है। ठीक है, तो आप यूँ कह सकते हैं कि भागलपुर जिला में, भागलपुर जो उस वक्त का महाजनपद हुआ करता था, तो भागलपुर जिला, थाना कहलगांव, पोस्ट पतरघट्टा, गांव अंतीचक। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ देता है कि विक्रम विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस गांव में है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा अंतीचक, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, और नहीं तो ये पूछ सकता है कि कौन से जिला में है, तो भागलपुर जिला। ठीक है, ये याद रखना है। तो विक्रमशिला कहाँ पर स्थित है ये आप लोगों को पता चल गया। अब स्थापना कब हुई, किसने करवाया, ये समझिए। आठवीं सदी, सदी और शताब्दी दोनों का मतलब एक ही होता है। सदी और शताब्दी किसे कहते हैं मैं आप लोगों को बहुत बार बताई भी हूँ, चलिए एक बार फिर से बता देती हूँ। एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को पहली शताब्दी कहते हैं या फिर पहली सदी कहते हैं। उसी तरह सौ से लेकर दो सौ साल के बीच के समय को दूसरी शताब्दी या फिर सदी कहते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है, आठवीं सदी, यानी कि सात सौ से लेकर आठ सौ साल के बीच के मध्य में विक्रमशिला की स्थापना हो गई थी। ठीक है, और उसके बाद से किसने करवाया था, तो पालवंश के राजा थे धर्मपाल। ये इंपॉर्टेंट है, धर्मपाल याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। पालवंश के ये राजा थे। जिस तरह मुगल वंश होता है, खिलजी वंश होता है, उसी तरह पालवंश था। पालवंश के राजा धर्मपाल थे और इन्हीं के नेतृत्व में ये क्या हुआ था, विक्रमशिला की स्थापना हुई थी। और यहाँ पर बात कर ले विक्रमशिला की, तो इसमें ये जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय था ना, इसमें देखिए दस हज़ार स्टूडेंट पढ़ाई करते थे एक साथ। सोचिए बहुत बड़ा था, विश्वविद्यालय था, इसके अंदर तो खुद छः महाविद्यालय काम करते थे, छः महाविद्यालय चला करते थे इस विश्वविद्यालय के अंतर्गत। ठीक है, सोचिए कितना बड़ा था, दस हज़ार स्टूडेंट एक साथ पढ़ाई करते थे और एक हज़ार खुद टीचर इसमें थे। ठीक है, और जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी और हर जितना भी छः महाविद्यालय था इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय में, छः क्या था, आप यूँ कह सकते हैं छः महाविद्यालय था और हर एक महाविद्यालय के गेट पर गेट कीपर रहता था जिसको द्वार पंडित कहा जाता था, ठीक है ना। हर एक गेट पर द्वार पंडित हुआ करता था। और इस विश्वविद्यालय में एडमिशन कैसे मिलता था ये भी मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। विक्रमशिला विश्वविद्यालय में आप लोगों को एडमिशन पाने के लिए हर गेट पर जो द्वार पंडित हुआ करते थे ना, उनके पास जाना पड़ता था। अब आप लोग जाएंगे, एंट्री करेंगे तो सामने द्वार पंडित रहेंगे। द्वार पंडित जो हुआ करते थे ना, वो खुद मौखिक परीक्षा लेते थे, यानी कि मुंह से क्वेश्चन पूछते थे। क्वेश्चन पूछेंगे, अगर आप उसमें पास हो गए तभी आप लोगों को अंदर एंट्री मिलती थी। यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि उस वक्त के द्वार पंडित भी जो थे ना, खुद पढ़े लिखे थे बहुत ही ज़्यादा, मतलब आचार्य ज्ञान की विभिन्न शाखाओं जैसे तंत्र, योग, न्याय, काव्य और व्याकरण में पारंगत थे। मतलब ये हर एक चीज़ का ज्ञान रखते थे, तंत्र, योग, न्याय, काव्य, ठीक है, ये खुद इनके पास नॉलेज हुआ करता था। और उसके बेस पर ये स्टूडेंट का परीक्षण करते थे, आप यूँ कह सकते हैं टेस्ट लेते थे, और अगर उसमें आप उत्तीर्ण हो गए, पास हो गए, तब आप लोगों को एंट्री मिलती थी और तब आप लोगों को विक्रमशिला विश्वविद्यालय में एडमिशन मिलता था। तो इस तरह की बात थी, ठीक है। बात कर ले कि अध्यापन मतलब कि इस विक्रमशिला में क्या क्या पढ़ाया जाता था, तो हर एक चीज़ पढ़ाया जाता, ऑल सब्जेक्ट पढ़ाया जाता था। और पढ़ाया जाता था किस भाषा में, तो संस्कृत भाषा में, ठीक है। और उस वक्त प्रथम आचार्य कुलपति यानी कि इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति आप यूँ कह सकते हैं हेडमास्टर जो थे वो थे हरिभद्र। और नामकरण क्यों विक्रमशिला क्यों रखा गया, मतलब विक्रमशिला विश्वविद्यालय का नाम विक्रमशिला ही क्यों रखा गया, इसलिए रखा गया क्योंकि उसी जगह पर विक्रम नामक यक्ष यानी कि राक्षस को मारा गया था और उसका वहाँ पर विहार बना दिया गया था, और इसीलिए उस विश्वविद्यालय का नाम जो है ना विक्रमशिला रख दिया गया, क्योंकि विक्रम नाम के यक्ष यानी कि राक्षस को दमन करके वहाँ पर विहार यानी कि समाधि बनवाई गई थी। और जितने भी लोग थे बाहर से पर्यटन करने के लिए यहाँ पर आया करते थे, और इसी बेस पर विक्रम नाम के बेस पर विक्रमशिला विश्वविद्यालय का नाम विक्रमशिला रख दिया गया, ठीक है। ये सारी बात थी। और भी इसमें कुछ मतलब जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो तो मैं बोर्ड पर लिख ही दी हूँ चुन चुन कर। यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय में एक बहुत बड़ा समृद्ध पुस्तकालय भी है। तंत्र विधा एवं तर्क विधा सहित प्रारंभिक दर्शन और बौद्ध दर्शन से संबंधित ग्रंथों का यहाँ पर एक विशाल संग्रह है। मतलब कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय में बहुत बड़ा लाइब्रेरी भी है जहाँ पर सभी तरह के ग्रंथ मौजूद थे, ठीक है। हर तरह का मतलब विशाल संग्रह मौजूद था ग्रंथों का, तंत्र विधा, तर्क विधा, हर एक चीज़, ठीक है। तंत्र के विधा के तंत्र विधा के अतिरिक्त व्याकरण, न्याय, सृष्टि विज्ञान, शब्द विधा, शिल्प विधा, चिकित्सा विधा, सांख्य वैशेषिक, आत्मविधा, विज्ञान, जादू चमत्कार वगैरह वगैरह, ये सारे सब्जेक्ट जो है ना इस विश्वविद्यालय में पढ़ाए जाते थे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ऑल सब्जेक्ट पढ़ाया जाता था, ठीक है। यहाँ तक कि तंत्र विधा, हर एक चीज़, व्याकरण, न्याय, सृष्टि विज्ञान, सब कुछ, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात कर लें तो राजगोपाल द्वितीय, राजगोपाल द्वितीय के शासन के पंद्रहवें वर्ष में, यानी कि राजगोपाल द्वितीय को शासन करते हुए पंद्रह साल पंद्रह साल हो गए थे, तो पंद्रहवें वर्ष में अष्टशासिका प्रज्ञा पारमिता, ये एक क्या है, ये एक आप यूँ कह सकते हैं ग्रंथ है। अष्टशासिका प्रज्ञा पारमिता ये एक ग्रंथ है, इसकी पांडुलिपि भी तैयार की गई थी। कब? तो राजगोपाल द्वितीय के शासन के पंद्रहवें वर्ष में, पंद्रहवें साल में अष्टशासिका प्रज्ञा पारमिता जो कि एक ग्रंथ है, इसकी पांडुलिपि तैयार की गई थी, जो कि अब ये पांडुलिपि यहाँ पर भारत में नहीं है बल्कि ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में है। ठीक है, सोचिए मतलब कि जब इस नष्ट हुआ था ना विक्रमशिला विश्वविद्यालय, जब ये नष्ट हो गया था तो उस वक्त अंग्रेज़ों का शासन था। उस वक्त जितने भी महत्वपूर्ण ग्रंथ थे, पांडुलिपि थी, किताबें थी, सभी को अंग्रेज़ लेकर चले गए। सोचिए जब ये नष्ट हुआ था सब कुछ लेकर चले गए अंग्रेज़। ठीक है, और आगे भी मैं लिख दी हूँ यहाँ पर अष्टशासिका प्रज्ञा पारमिता, ये तो हो गया। अब यहाँ पर आगे बात किया गया है कि इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विनाश हो गया, मतलब ये नष्ट हो गया विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तो इसकी खुदाई अभी भी चल रही है, अभी भी, जी हाँ अभी भी खुदाई चल रही है। इसमें से जो जो चीज़ें मिली है वो याद रखिएगा। पचास फीट ऊंची एवं तिहत्तर फीट चौड़ी इमारत के रूप में प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है। जी हाँ, पचास फीट ऊंची और तिहत्तर फीट चौड़ी एक इमारत के रूप में प्रधान चैत्य प्राप्त हुआ है जब इस विक्रमशिला की खुदाई की गई। तो ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कितनी फीट ऊंची और कितनी फीट चौड़ी इमारत प्राप्त हुआ है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की खुदाई में। याद रखना है पचास फीट ऊंची और तिहत्तर फीट चौड़ी। उसके बाद से साढ़े चार फीट भगवान बुद्ध की प्रतिमा भी प्राप्त हुई है। भगवान बुद्ध की मूर्ति जो है ना वो साढ़े चार साढ़े चार फीट की प्राप्त हुई है, जो कि इस भूमि स्पर्श मुद्रा में है, यानी कि भूमि से स्पर्श करते हुए है। ठीक है, और पूर्वी और पश्चिमी भवन में पद्मासन पद्मासन पर बैठे अवलोकितेश्वर की कांस्य प्रतिमा भी प्राप्त हुई है। पूर्वी और पश्चिमी भवन में पद्मासन यानी कि अपने आसन पर बैठे अवलोकितेश्वर की कांस्य प्रतिमा मूर्ति प्राप्त हुई है, ये याद रखना है। और क्षतिग्रस्त शिले भी है और कुछ शिले जो है उसको प्रमाणित भी किया जा चुका है, जैसे कि वीरभद्र की शिले। ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट है, आप लोग एग्जाम में पूछ सकता है। आगे बढ़ते हैं, तेरहवीं सदी में तुर्कों का आक्रमण हुआ था। अब विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विनाश कैसे हुआ, कैसे ये नष्ट हो गया, ये बताया गया है कि तेरहवीं सदी में तुर्कों का आक्रमण हो गया। तुर्क जितने भी थे ना वो आक्रमण इसीलिए किए क्योंकि उन लोगों को लग रहा था कि ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय नहीं है बल्कि एक राजमहल है, ठीक है, राजा का कोई महल है। इसी वजह से जितने भी तुर्क लोग थे वो क्या कर दिए, आक्रमण कर दिए और 13वीं सदी में तुर्कों के आक्रमण से ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय का विनाश हो गया। और वैसे विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है ना खुद बोल रहा है कि अगर आपको जानना है कि मेरा विनाश कैसे हुआ, मेरी पतन के बारे में जानना है, विक्रमशिला खुद बोल रहा है कि अगर मेरे पतन के बारे में आप लोगों को पढ़ना है, जानना है कि मैं किस तरह मेरा विनाश हो गया, तो आप लोग धर्मस्वामी नामक तिब्बती लामा पढ़िए। ठीक है, धर्मस्वामी नामक तिब्बती लामा, उसमें मेरे पतन का, मेरी पतन की पूर्ण चर्चा है। आप लोग उसको पढ़ेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि मेरा विनाश किस तरह हुआ। ठीक है, और वैसे एक और ग्रंथ है तबाकत नासरी नामक ग्रंथ। इस ग्रंथ में आप लोगों को पूरा विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में बताया गया है, इसकी हर एक चीज़ कैसे ये बना, किस तरह से पढ़ाया जाता था, कहाँ कहाँ क्या था, ठीक है, विक्रमशिला में किस तरह से अध्यापन होता था, कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाई जाती थी, फिर इसका पतन भी कैसे हुआ, मतलब संपूर्ण जानकारी अगर आप लोगों को विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में लेना है तो आप लोग तबाकत नासरी नामक ग्रंथ पढ़िए। और अगर विक्रमशिला विश्वविद्यालय के पतन के बारे में जानना है कि इसका विनाश कैसे हुआ तो आप लोग धर्मस्वामी नामक तिब्बती लामा पढ़िए। ठीक है, तो ये हो गया बारहवां चैप्टर कंप्लीट। तेरहवें चैप्टर पर आते हैं जिसका नाम है दीदी की डायरी। ठीक है, जो कि एक डायरी है, ये याद रखना है। दीदी की डायरी नाम से ही क्लियर है कि ये चैप्टर क्या है, एक डायरी है। और दीदी की डायरी, इस चैप्टर के टाइटल को पढ़कर लग रहा होगा कि इसमें किसी की दीदी की डायरी के बारे में चर्चा है, यानी कि दीदी की डायरी के बारे में चर्चा है, किसी की दीदी, यानी कि दीदी किसी ना किसी की दीदी तो होंगी, जिसकी ये दीदी है ना उसका नाम है संजू। और इस चैप्टर का प्रमुख पात्र यानी कि मेन कैरेक्टर संजू ही है। संजू की दीदी रहती है, ठीक है, और उसी की डायरी के बारे में चर्चा है इस चैप्टर में। फिलहाल सबसे पहले समझिए कि संजू जो है ना वो फूल सी प्यारी सी नन्ही सी एक छोटी सी लड़की है जो कि हमेशा लोगों को हंसते हंसाते रहती है, चुटकुले वगैरह सुनाते रहती है और इसको किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ है। जैसा कि मैं चैप्टर एक बार निकाल ले रही हूँ, चैप्टर नंबर थर्टीन है ना, जी हाँ। तो गुलाब के फूल सी नन्ही संजू है तो छोटी पर है बड़ी सयानी, आठ आठ कक्षा में पढ़ती है, कक्षा आठ में पढ़ती है, स्वभाव से हंसमुख है, खूब हंसाती और हंसती है, चुटकुले सुनाए तो हंसी के फवारे छूटने लगते थे। संजू को किताबें किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक है, कहानी हो, कविता हो, कॉमिक्स हो, ईटीसी, यह शौक उसे माँ की देखा देखी लगा है। संजू चाहे कक्षा में अच्छे नंबर लाए या जन्मदिन मनाए, उसे उपहार ही मिलता था, क्या चीज़ का, तो पुस्तक का। मतलब चाहे संजू अपने क्लास में टॉप लाए या फिर जन्मदिन मनाए, उसको उपहार में क्या मिलता था, सिर्फ पुस्तक, किताब ही मिलता था। उसके घर में छोटा सा पुस्तकालय बन गया है। स्कूल में भी उसे चटपटी पुस्तक की तलाश रहती है। मतलब कि इसको इतना ज़्यादा पुस्तक, इतना ज़्यादा किताबें मिले हैं ना कि इसके घर में खुद एक किताब का लाइब्रेरी सा बन गया है। ठीक है, अब पिछले दिनों से संजू गांधी साहित्य पढ़ रही है। ठीक है, गांधी साहित्य पढ़ी, गांधी का साहित्य, बापू के सत्य के प्रयोग उसे बहुत पसंद आए। गांधी जी का एक साहित्य है सत्य के प्रयोग, उसको जो है ना संजू को पढ़ने के बाद संजू को बहुत पसंद आया और बापू ने इन प्रयोगों को अपने डायरी में लिखा था। संजू ने सोचा कि वह भी डायरी लिखेगी। माँ ने भी उसका हौसला बढ़ाया और पिताजी को पता चला तो बहुत प्रसन्न हुए, खुश हुए और उन्होंने उसे एक सुंदर डायरी ला दी। अब संजू इस टेंशन में थी कि डायरी तो मैं मंगा ली, मैं डायरी लिखना भी चाहती हूँ, लेकिन डायरी लिखने की शुरुआत किस तरह से करूँ, ये टेंशन में थी कि किस तरह स्टार्टिंग करूँ, किस तरह से डायरी लिखूँ। तो इसको याद आया, अरे मेरी दीदी भी तो डायरी लिखती है। तो सोची कि मैं जाकर दीदी से डायरी मांग लेती हूँ। तो गई दौड़कर दीदी के पास और बोली, दीदी आप हमको ना थोड़े समय के लिए अपनी डायरी दे दीजिए, क्योंकि मैं भी डायरी लिखना चाहती हूँ। तो दीदी स्टार्टिंग में थोड़ा सा हिचकिचाई, लेकिन फिर दे दी। संजू लेकर आई दीदी की डायरी और वही पढ़ना स्टार्ट की। अब उस डायरी में क्या-क्या लिखा है वही इस चैप्टर में बताया गया है और यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखिए, डायरी जो दीदी की जो डायरी है, यानी कि संजू के दीदी की डायरी, वो स्टार्ट हो रही है कब से? 1 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे से, ठीक है ना, यानी कि फर्स्ट जनवरी 1997 से जो संजू की दीदी है वो डायरी लिखना स्टार्ट की थी। अब देखिए, डायरी लिखने से फ़ायदा क्या होता है ये भी बताया गया इस चैप्टर में। डायरी लिखने से फ़ायदा ये होता है कि इंसान गलत रास्ता पकड़ने से बच जाता है, क्योंकि डायरी जो व्यक्ति लिखता है ना, उसको वो दिन भर में क्या किया, कौन सा काम किया, चाहे वो गलत हो या फिर सही हो, वो हर एक चीज़ डायरी में बैठकर लिखना होता है। मतलब दिन भर की एक्टिविटी रात को डायरी में बैठकर लिखना पड़ता है। तो इस तरह जो व्यक्ति डायरी लिखता है उसको वो दिन में क्या-क्या किया, अगर गलत भी काम किया होगा ना, वो भी उसको डायरी में लिखना ही पड़ेगा। और इस तरह उसको एहसास हो जाता है कि ये मैंने गलत कर दिया, और इस तरह वो गलत रास्ता पकड़ने से बच जाता है, ठीक है। तो ये डायरी लिखने का फ़ायदा होता है। सच्चे मन से, सच्चे दिल से डायरी लिखिए। जो भी अगर आप लोग चाहते हैं डायरी, मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूँगी कि आप लोग डायरी लिखिए। दिन भर आप लोगों ने क्या किया, रात को बैठकर सोच कर लिखिए, एकदम सच्चे मन से। जो जो आप किए, गलत भी किए, सही भी किए, लिखिए। इससे आप लोग गलत रास्ता पकड़ने से बचेंगे, सही रास्ते पर चलते रहेंगे। तो चलिए अब आइए हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं कि फर्स्ट जनवरी 1997 को संजू की दीदी दिन भर क्या की, ये हर एक चीज़ वो लिख कर बताई हैं और मैं बोर्ड पर भी लिख दी हूँ। देखिए, फर्स्ट जनवरी 1997 में, मतलब फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू की दीदी जो है ना लिखी है कि कॉलेज में कक्षा के सामने ठक ठक हो रही थी। क्यों ठक ठक हो रही थी? क्योंकि कारीगर जो है ना पत्थर तराश रहे थे, और मैं लिख भी दी हूँ, कॉलेज में कक्षा के सामने पत्थर तराश रहे थे कारीगर, जिसके वजह से ठक ठक की आवाज़ें आ रही थी। एक छोटी सी छेनी से वे पत्थर में फूल पत्तियाँ उखेड़ रहे थे, वही बात है। तो एक जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को दीदी ने क्या किया, संजू की दीदी ने क्या किया, ये आप लोगों को पता चल गया होगा। बता रही हैं कि कॉलेज के सामने कुछ कारीगर थे, वो पत्थर तराश रहे थे, जिसकी वजह से ठक ठक की आवाज़ आ रही थी। और क्लास जो है ना दिन भर डिस्टर्ब चला था, ठीक है। ठक ठक की आवाज़ से सही बात है, क्लास डिस्टर्ब भी हो जाता है, ठीक है। अब आते हैं दो जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को क्या हुआ था। तो आज सुबह शीला के घर गई थी, मैं लिख भी दी हूँ, सुबह अपनी दोस्त शीला के घर गई थी। कौन? संजू की दीदी, क्योंकि यहाँ पर किसकी डायरी है? दीदी की डायरी है ना, तो जो भी बातें होंगी संजू की दीदी के बारे में ही होंगी। तो संजू की दीदी सुबह अपनी दोस्त शीला के घर गई थी। अकेली बैठी बैठी क्या करती, पत्रिका का पुराना रंगीन पृष्ठ नजर आया, उसी को उलट पलटने लगी। उसमें एक चुटकुला बहुत मज़ेदार था, हंसते हंसते लोटपोट हो गई। अभी डायरी लिखते समय ही हंसी नहीं रोक पा रही हूँ, फिर से पढ़ जाऊँ, फिर फिर से पढ़ पाऊँ इसलिए लिख लेती हूँ इसे। खरीदार मालिक से इस भैंस की, खरीदार जो है ना, मतलब एक जो खरीदार था वो मालिक के पास गया था भैंस खरीदने के लिए। तो खरीदार बोला कि इस भैंस की तो एक आँख खराब है, फिर इस भैंस के सात हज़ार रुपये क्यों मांग रहे हो? तो मालिक ने बोला भैंस से दूध लेना है या कस कसीदाकारी करवानी है, ठीक है। माँ को कल रात से मलेरिया है, मैं तो रात भर उनके पास बैठी रही, भैया ने खाना बनाया था। यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, माँ को कल रात से मलेरिया था और मैं माँ के पास बैठी रही। कौन बता रहा है? दीदी बता रही है, दीदी की डायरी है। तो, तो दीदी अपनी माँ के पास बैठी रही थी, भैया खाना बनाए थे और सभी लोग जब खाना खाने के लिए बैठे तो पता चला कि खाना में तो नमक ही नहीं है, मतलब नमक डालना ही भूल गए थे भैया। तो कोई बात नहीं, खाना अच्छा नहीं लग रहा था, फिर क्या की दीदी जाकर नमक लाई और सभी खाने में नमक मिला दी तो स्वाद फिर से आ गया। दीदी यही सोच रही थी कि चलो भैया जो है वो कम ही नमक डाले थे तो ठीक है, मतलब कम ही नमक डाले थे तो हम लोग ऊपर से नमक छिड़क लिए तो वो मेंटेन हो गया, स्वाद आ गया। लेकिन अगर भैया ज़्यादा नमक डाल दिए रहते तो हम लोग कम कैसे करते, तो वही बात है। और फिर आगे बात करते हैं तीन जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को क्या हुआ था। तो पिकनिक का दिन था, सईदा, नीलू, विमला, अंजू, मंजू ये सब गई थी कहाँ, पिकनिक मनाने के लिए तीन जनवरी को, ठीक है। हरे भरे वृक्षों से घिरा हुआ, पानी से लबालब भरा एक सरोवर, शांत वातावरण, पक्षियों की चहचहाहट, वहाँ पर हर एक चीज़ है। और वहाँ पहुँचकर छोटी छोटी टोलियों में बढ़ गए लोग, जितनी भी इनकी दोस्त थी सहेली, वो उस सुंदर स्थान का आनंद उठाने लगी। पहले तो वहाँ चारों ओर घूमते रहे, झूले पर झूले, फिर सरोवर पर गए, मछलियाँ देखते रहे, डूबती उतरती रंग बिरंगी तथा छोटी बड़ी मछलियाँ। तभी बहन जी ने बुला भेजा। अब सभी मैदान में आ इकट्ठे हुए थे, नरम नरम घास पर बैठे हुए थे, गुनगुनी धूप थी, बारी बारी से हमने गाना गाया, ढोलक बजी तो नाच गाने में रम गई। मंजू जो कक्षा में चुपचाप बैठी रहती थी, आज खूब नाची थी। मैंने भी जादू का खेल दिखाया, खेल में जिसने जो फल चाहा उसे उसी का उसी फल की खुशबू सुंघा दी, जो मिठाई मांगी वही चिखा दी। कितना आनंद आया, लिख ना सकूंगी। मेरे जादू के करिश्मे को आँख को देख अंजू तो मचल ही गई, बोली एक दो जादू तो मुझे भी सिखा दो दीदी, मैं भी विज्ञान के ऐसे दूसरे खेल खे सीखूंगी, मन करता है पिकनिक के दिन बार बार आए। ठीक है, तो ये तीन जनवरी की बात थी। चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को लिखा गया है कि रविवार का दिन था, तो तो चांद नामक पुस्तक। देखिए आज रविवार का दिन था, कहीं जान आने जाने की इच्छा नहीं थी। माँ ने चाट बनाई थी, जमकर नाश्ता किया, चाय की चुस्कियाँ ली और फिर सुबह सुबह बैठ सुबह सुबह ही बैठ गई। सोचा वह पुस्तक पढ़ लूँ जो कल पुस्तकालय से लाई थी। तोतो चांद नामक पुस्तक लाई थी। नाम तो बड़ा अजीब था, तोतो चांद। एक जापानी लड़की की कहानी थी, बड़ा ही मज़ेदार। जिस स्कूल में वो पढ़ती थी रेल के छः डिब्बे में चलता था, जो जहाँ चाहे बैठे, जो चाह चाहे पढ़े, शिक्षक का कोई डर नहीं, पूरी आज़ादी। तो तो चांद एक मनमौजी लड़की थी जिसे अपनी शरारत के कारण कई स्कूल बदलने पड़े थे। वह वह यहाँ रेल के डिब्बे वाले स्कूल में जम गई थी, मतलब परमानेंट, मतलब कहीं वो तो तो चांद नामक लड़की थी ना, जापानी लड़की, उस वो बहुत ज़्यादा शरारती थी जिसकी वजह से हर स्कूल वाला उसको निकाल देता था। लेकिन एक डब्बों वाला स्कूल था जहाँ पर ये रुकी हुई थी। ठीक है, उसका जीवन बदल गया। मुझे यह पुस्तक बहुत अच्छी लगी। सोचती हूँ क्या हमें भी पढ़ने की ऐसी आज़ादी मिल सकती है। उसके बाद से पाँच जनवरी उन्नीस सौ संतानवे की बात की गई है। आज का पूरा दिन उदासी में बीता। क्यों बीता? क्योंकि नीलू की शादी फिक्स हो गई थी। ठीक है, माँ ने मुझे बार बार टोका, उदासीनता का कारण जानना चाहा, पर मैं कुछ ना बोल पाई। क्या बताऊं, वह मेरी सहेली नीलू है ना, कल से पढ़ने नहीं जाएगी, एक महीने बाद गांव की गांव से ही छूट जाएगी उससे। उम्र तो मेरी जितनी है, पर घर वाले उसके हाथ पीले कर के ही दम लेंगे। मुझे मिली तो गले लगाकर रोने लगी, कहती थी बहन पढ़ने का बेहद मन है, पर क्या करूँ, मेरी कोई मेरी बात सुनता ही नहीं है। देखो, अगर लड़की पढ़नी चाहती है ना तो परिवार वालों को पढ़ाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर नीलू की शादी एक महीने में करने वाले थे और इसी वजह से पाँच जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू की दीदी बहुत ज़्यादा उदास थी, क्योंकि नीलू पढ़ना चाहती थी, शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन परिवार वाले ज़बरदस्ती शादी कर रहे थे। इस तरह नहीं करना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा गया है नीलू कक्षा में अव्वल आती थी। बिल्कुल सही बात है, नीलू सोचिए पढ़ने में बहुत ज़्यादा तेज़ थी, कक्षा में फर्स्ट आती थी, खेलने कूदने में भी किसी से कम न थी। एक ही प्रश्न रह रह कर मेरे मन में उठ रहा था, क्या लड़कियों को पढ़ने का पूरा पूरा अवसर नहीं मिलना चाहिए? दुनिया भर की लड़कियां आज क्या क्या करतब दिखा रही हैं, हम हैं कि चूल्हे चौकी के चूल्हे चौके चूल्हे के चक्कर से किसी तरह उबर नहीं पाते हैं। मुझे तो नीलू पर भी गुस्सा आता है, आखिर कब तक अपनी इच्छाओं को गला दबाती रहेगी? मैं तो यह स्थिति कदापि नहीं। ठीक है, मतलब अगर मेरे साथ इस तरह होता तो मैं इस तरह करती ही नहीं। ठीक है, उसके बाद से छः जनवरी को लिखा गया है रिक्शे वाले के बारे में कि स्कूल जाने के लिए समय पर घर से निकली थी संजू की दीदी।
तपाक से छींक हुई, रिक्शे वाले ने छींका था। दादी माँ ने आवाज़ लगाई, बिटिया आज स्कूल न जाओ, क्योंकि क्या बोला जाता है, गांव देहात में जो पुरानी औरतें होती हैं वो ये रस्म वगैरह निभाती हैं, ठीक है, शगुन और अपशगुन ये देखती हैं। तो स्कूल जाने के लिए संजू की दीदी तैयार हो गई थी, समय पर घर से निकली थी, लेकिन तभी रास्ते में रिक्शे वाले ने क्या कर दिया, छींक दिया। तो रिक्शे वाले का छींकना ये अपशगुन माना जाता है, ठीक है, गांव देहात के हिसाब से, पुरानी जो बुज़ुर्ग लोग <laughs> बुज़ुर्ग औरतें होती हैं उनके हिसाब से। तो वही दादी माँ ने आवाज़ लगा दी कि बिटिया आज स्कूल ना जाओ, सामने की छींक है। मेरा मन भी मैला हो गया था। एक पल सोचा रिक्शा लौटा दूं, तभी याद आया आज तो हमारी कक्षा को अभिनय करना था, जिसकी मैं प्रमुख पात्र थी, उसे तो मेरा अत्यंत लगाव है, जो होगा सो हो जाएगा, हिम्मत करके चल ही देते हैं। अभिनय में मैंने भाग लिया। देखिए, जब संजू की दीदी पढ़ने के लिए जा रही थी, तैयार होकर रास्ते में रिक्शे वाले ने छींक दिया, तो उस उनकी जो दादी माँ है उन्होंने बोला कि सामने की छींक है, छोड़ दो, आज पढ़ने मत जाओ। ये शगुन और अपशगुन लोग मानते हैं। तो फिर सोच रही थी संजू की दीदी कि छोड़ देते, स्कूल नहीं जाते हैं, लेकिन फिर उनको याद आया कि आज तो उनके स्कूल में कोई कार्यक्रम है जिसमें मतलब ये एक्टिंग में ये हिस्सा ली थी और प्रमुख पात्र यानी कि मेन कैरेक्टर तो यही रहती हैं, तो इनको जाना ज़रूरी था। तो सो संजू की दीदी जो है ना वो सोची कि जो भी होगा देखा जाएगा, शगुन अपशगुन ऐसा कुछ भी नहीं होता है, शगुन और अपशगुन को देखा जाएगा तो ज़िंदगी भर कुछ नहीं किया जा सकता है। तो वो इस बात को इग्नोर करते हुए और चल दी स्कूल, ठीक है। स्कूल जाकर उन्होंने हम हमारा अनुभव सभी ने सराहा, खूब तालियां बजाई। मैं तो व्यर्थ ही छींक से डर गई और उल्टे मुझे पुरस्कार मिला, शाबाशी अलग। आगे से मैं सुकून अपशगुन शगुन और अपशगुन के फिर मैं पढ़ने वाली नहीं। तो ये जो है ना इग्नोर करते हुए, सारी बातों को इग्नोर करते हुए संजू की दीदी जो है ना स्कूल चली गई और वहाँ पर उन्होंने एक्टिंग की, ज़बरदस्त कार्यक्रम हुआ और उसके बाद से मतलब ज़बरदस्त एक्टिंग था इनका, इन्होंने अपना रोल बहुत ही अच्छे तरीके से निभाया और फिर बहुत ही बढ़िया इन्होंने एक्टिंग किया, जिसकी वजह से सभी लोग इन्होंने इनको सराहा और खूब तालियां बजी और इनको प्राइज़ वगैरह भी मिला। और ये बेकार ही में डर रही थी संजू की दीदी, तो वही लिखी है कि मैं तो व्यर्थ में ही छींक से डर गई थी, उल्टा मुझे ही पुरस्कार मिला था, मुझे ही प्राइज़ मिला था और शाबाशी तो अलग ही बात थी। तो आगे से अब मैं ये शगुन और अपशगुन को नहीं मानने वाली, इसके फेर में पढ़ने वाली नहीं, ठीक है। अब लास्ट सात जनवरी उन्नीस सौ संतानवे के दिन क्या हुआ था ये लिखा गया है। आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, ठीक है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, मैं लिख भी दी हूँ, ना पढ़ाई में मज़ा आया ना खेल में, कोई डांट डपट भी नहीं हुई। कभी कभी सोचती हूँ सब लोग लड़कियों को ही क्यों डांटते हैं। ये लास्ट में जो है ना ख़त्म हो जाता है और यहीं पर चैप्टर का दी एंड हो गया, ठीक है। तो चैप्टर नंबर थर्टीन कंप्लीट। अब आते हैं चैप्टर नंबर फोर्टीन यानी कि चौदहवें चैप्टर पर, जिसका नाम है पीपल और इसके राइटर का नाम मैं लिख दी हूँ गोपाल सिंह नेपाली, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर गोपाल सिंह नेपाली यहाँ पर, पीपल नाम का चैप्टर है जो कि एक कविता है और इसके राइटर कौन है, गोपाल सिंह नेपाली। चलिए इसको मैं पढ़कर बता दे रही हूँ। ये जो पीपल नाम का कविता है ना, इसमें बताया गया है क्या, तो प्रकृति चित्रण छायावादी कविता की उल्लेखनीय विशेषता है। यह कविता प्रकृति के विविध रूपों से हमारा आत्मीयता आत्मीय परिचय कराती है। कविता के केंद्र में प्राचीन पीपल वृक्ष है जो अनेक बदलाव का साक्षी है। पीपल वृक्ष के समक्ष विभिन्न प्रकार के पेड़, झरने, नदी, चिड़िया, ऋतुएं, दिवस चक्र सक्रिय हैं। कहना ना होगा कि यह कविता अनेक दृष्टियों से उल्लेखनीय है। इसी वजह से पीपल के पेड़ पर ये कविता लिखी गई है, क्योंकि ये पीपल का पेड़ जो है ना, युगों युगों से एक ही जगह खड़ा रहता है, अचल और अटल रहता है। और इतने युगों में जो समाज में बदलाव होते हैं, इंसान के सोच में जो बदलाव आते हैं, उसको देखता रहता है, कैसे प्रकृति बदल जाती है, कैसे लोग बदल जाते हैं। ये पीपल का वृक्ष एक अकेला खड़ा होकर सभी लोगों को देखते रहता है। इसके सामने जो भी परिवर्तन होते रहते हैं सब कुछ देख देखता रहता है पीपल का वृक्ष। मतलब कि इस कविता के ज़रिए प्रकृति के विविध रूपों से हमारा आत्मीय परिचय कराया जा रहा है। यानी कि इस कविता से एक तरह से प्रकृति के बारे में और प्रकृति से परिचय करवाया जा रहा है। ठीक है, चलिए मैं पढ़कर बताती हूँ। कानन का यह तरुवर पीपल युग युग से जग में अचल अटल। कानन यानी कि जंगल, तरुवर मतलब वृक्ष, यानी कि जंगल का ये जो वृक्ष है पीपल, ये युग युग से जग में अचल अटल, यानी कि ये युग युग से इस जग में अचल और अटल रहता है। जिस स्थान पर लगा दो उस स्थान पर ये खड़ा का खड़ा ही रहता है कई युगों तक। ऊपर विस्तृत नभनील नील, नीचे वसुधा में नदी झील, जामुन तमाल इमली करील, जल से ऊपर उठता मृणाल, फुंगी पर खिलता कमल लाल लाल, तिर तिर करते क्रीड़ा मराल, ऊंचे टीले से वधु वसुधा पर झरती है निर्झरनी झरझर, हो जाती बूंद बूंद झरझर कर। यानी कि वो जो नदी है उसमें क्रीड़ा मृणाल फुंगी पर खिलता उठता मृणाल फुंगी पर खिलता कमल लाल लाल। आप लोग देखे होंगे कमल का फूल खिलता है ना, उसके नीचे एक हरा कलर का एक चौड़ा पत्ती की तरह बन जाता है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि हरे कलर के उस मृणाल के ऊपर कमल जो है ना वो लाल लाल खिल जाता है, तिर तिर करते किरणा मृणाल उस नदी में जो हंस है वो तिर तिर कर रहे हैं, ऊंचे टीले से वसुधा पर झरती है निर्झरिया झरझर हो जाती है बूंद झरझर कर, यानी कि ऊंचे टीले से झरना जो है ना नीचे झरती है और पत्थर से टकरा कर फिर ऊपर उठती है और इस तरह हो जाती है बूंद झरझर कर, यानी कि उसके बूंद जो है ना बिखर जाते हैं। झरने के जो पानी है, जल के बूंद जो है ना बिखर जाते हैं जब झरना नीचे पत्थर से टकराती है, टकराने के बाद बूंद बिखर जाते हैं। ठीक है, निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कलकल छल छल, पल्लव हिलते ढल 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 ढल, पीपल के पत्ते गोल गोल कुछ कहते रहते डोल डोल, जब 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 आता पंछी तरु पर, जब जब आता पंछी उड़कर, जब जब खाता फल चुन चुन कर, पड़ती जब पावस की फुहार बजते जब पंछी के सितार, बहने लगती शीतल प्यार, तब तक कोमल पल्लव हिल डुल गाते, सरसर मरमर मंजुल लख लख सुन सुन विह्वल बुलबुल, बुलबुल गाती रहती चहचह सरिता गाती रहती बह बह, पत्ते हिलते रहते रह रह, जितने भी है इसमें कोटर, सब पंछी गिलहरिए के घर, संध्या को अब दिन जाता ढल, सूरज रहते हैं अस्ताचल, कर में समेट किरणें उज्जवल। तो वही बोला जा रहा है कि निर्झर के पास खड़ा पीपल सुनता रहता कलकल छल छल। नदी की जो कलकल छल छल की आवाज़ है वो साइड में खड़ा जो पीपल का पेड़ है वो सुनता रहता है। इसके पत्ते गोल गोल हैं, यानी कि पीपल के पत्ते आप लोग देखे होंगे गोल गोल होता है, हिलते रहते ढल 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 ढल। पीपल के पत्ते क्या है गोल गोल, कुछ रह, कहते रहते हैं, डोल डोल हवाएं तेज चलती आपस में टकराते हैं और कुछ कहते रहते हैं, ठीक है। कुछ पंछी आते हैं और वृक्ष पर से कुछ खा कर चले जाते हैं। जब खाता फल चुन चुन कर पड़ती, जब पावस की फुहार बजते, जब पंछी के सितार, पंछी गाने लगते हैं, बहने लगती शीतल बयार, शीतल एकदम बयार बहने लगती है, ना कि बहुत ज़्यादा तेज़ और ना ही बहुत ज़्यादा स्लो, ठीक है, मतलब नॉर्मल हवाएं चलती थी और पत्ते जो है ना वो हिलते डुलते रहते थे, कुछ कहते रहते, बुलबुल भी गाते रहती, ठीक है। जितने भी हैं उसमें कोटर, यानी कि पी, पीपल के वृक्ष में एक कोटर होता है, छेद, ठीक है, उस छेद में सभी पक्षी और गिलहरियों के घर बन जाते थे। जितने भी पक्षी है ना गिलहरी, उसी में आकर रहने लगते हैं। संध्या को अब दिन जाता ढल, यानी कि जब शाम हो जाती थी तो सूरज ढल जाता था, ठीक है, और ऐसा लगता था कि जो किरणें जो है आसमान जो है ना किरणों को अपनी ओर समेट लिया है, ठीक है। और हो जाता है सुनसान, लोग चल पड़ते हैं घर की, घर को चील कोक अधियाली संध्या को विलोक, यानी कि जब शाम हो जाता है तो क्या सूरज ढलने लगता है और ऐसा लगता है कि आसमान ने सूरज की किरणों को अब समेटना शुरू कर दिया है। अब जो है ना वहाँ का माहौल सुनसान हो जाता है, सुनसान लोक हो जाता है। घर में आती नींद उतर, और घर में नींद उतर जाती है। निद्रा में ही होता प्रभात, कट जाती है इस तरह रात। मतलब जो है ना बोला जा रहा है कि जब शाम होती है तो चारों तरफ सुन सन्नाटा हो जाता है और घर घर में नींद उतर आती है। अब निद्रा में ही हो जाता है प्रभात, यानी कि लोग सोए रहते हैं और सोए हुए में ही सुबह हो जाता है, कट जाती है इस तरह रात। फिर वही बात रे बात, फिर से वही बात, फिर वही दिखाई देगा कि कानन का ही अतर जुग जुग से अटल अटल है। फिर ऊपर निश्चित यानी कि ऊपर फिर से आप लोगों को सुबह होने के बाद आसमान नीला नीला, नभ नील नील और वसुधा में नदी झील, ठीक है, यानी कि पीपल के वृक्ष के के बगल में नदी झील है, जामुन तमाल इमली करील सभी पेड़ है, पेड़ पेड़ पौधे तो हैं, उसके साथ साथ पक्षी हैं, कीड़े मकोड़े हैं, सब कुछ है। और फिर उसी तरह मौसम हो जाता, शीतल बयार चलने लगता, पत्तियाँ जो है ना वो हिलडुल कर कुछ कहने लगती, वही बात रे बात, वही बोला जा रहा है, वही बात रे बात। इस वसुधा का यह वन्य प्रांत है, दूर अलग एकांत शांत है, खड़े जहाँ पर शाल बास चौपाए चढ़ते नरम घास, निर्झर सरिता के आसपास रजनी भर रो रो कर चकोर कर देते हैं रे रोज भोर, नाचा करते हैं जहाँ मोर। वही बात लिखा गया है।
है वहाँ वल्लरी का बंधन बंधन क्या, वह तो आलिंगन आलिंगन भी चिर आलिंगन, बुझती पथिकों की जहाँ प्यास निद्रा लग जाती अनायास, वही सदा इसका निवास। बोला जा रहा है कि इस वधु का, इस वसुधा का यह वन्य प्रांत है दूर अलग एकांत शांत, यानी कि ये जो वृक्ष है ना, पीपल का वृक्ष, ये अलग है, दूर है, अलग है, एकांत में है और शांत में है। है खड़ है खड़े जहाँ पर शाल बाँस चौपाए चरते नरम घास, ठीक है, जहाँ पर शाल बाँस खड़े हुए हैं, चौपाए जहाँ पर नरम घास चरते हैं निर्झर सरिता के आसपास, और रजनी रो रो कर रोज़ भोर कर देती है, और जहाँ पर हर रोज़ मोर नाचा करते हैं, वहीं पर ये जो है ना पीपल के वृक्ष का स्थान है, यानी कि वहीं पर पीपल का वृक्ष खड़ा है, और ये पीपल का वृक्ष जो है ना एकांत और शांत खड़ा है और ये सभी बदलाव को देखता है। रोज़ शाम होती है, रोज़ सुबह होता है, रोज़ शाम होती है, रोज़ सुबह होता है। ये हर रोज़ का जो क्रिया प्रक्रिया है ना, पीपल अकेला खड़ा होकर देखता रहता है, अकेला शांत खड़ा होकर पीपल का वृक्ष जो है ना, ये हर रोज़ की क्रिया प्रक्रिया को देखता रहता है। किस तरह समाज बदलता है, किस तरह लोगों के सोच बदलते हैं, किस तरह इसी के सामने लोग बड़े होते हैं, बड़े होने के बाद बूढ़े होते हैं, बूढ़े होने के बाद मर जाते हैं, ठीक है, फिर बच्चा जन्म लेता है, फिर वो भी जवान होता है, शादी होती है, वो भी बड़ा होने के बाद बूढ़ा होता है, बूढ़ा होने के बाद फिर मर जाता है। लेकिन ये जो है ना, ये सारी प्रक्रिया पीपल का वृक्ष अकेले देखता रहता है शांत खड़ा होकर। रोज़ सुबह होती है, शाम होता है, शाम होती है, रोज़ सुबह होता है, ये हर प्रक्रिया जो है ना पीपल का वृक्ष देखते रहता है। बुझती पथिकों की जहाँ प्यास, यानी कि जो पथिक लोग हैं, जो पथ चलते हैं, यानी कि रास्ता चलने वाले जितने भी लोग हैं, उनको जब प्यास लगता है और पानी पीकर जिस वृक्ष के नीचे वो बैठते हैं ना, और बैठने के बाद उनको एक मतलब थकावट एक लगता है कि दूर ही हो गई और उनको नींद लग जाती है, यानी कि निद्रा आ जाती है। जहाँ प्यास मतलब बुझती पथिकों पथिकों की जहाँ प्यास निद्रा लग जाती है अनायास, यानी कि प्यास बुझने के बाद जब वो पथिक उस वृक्ष के नीचे बैठते हैं और उनको नींद लग जाती है, समझिए कि वही है पीपल वृक्ष का निवास, यानी कि समझिए कि वही वृक्ष जो है ना पीपल का वृक्ष है, क्योंकि पीपल का वृक्ष घना होता है, नीचे छाँव समझिए कि, और वहाँ पर पथिक लोग अक्सर जाकर बैठते हैं और उनको नींद लग जाता है सुकून मिलने के कारण। तो समझिए कि वही क्या है, पीपल का वृक्ष है। और यहाँ पर चैप्टर नंबर 14 भी कंप्लीट हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर चार चैप्टर हो गया कंप्लीट, ग्यारह से लेकर चौदह चैप्टर तक। इसी तरह हम लोग अगले वीडियो में पंद्रह से लेकर पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, यानी कि पंद्रह से लेकर अट्ठारह चैप्टर तक, यानी कि चार चैप्टर कंप्लीट करेंगे। और इसी तरह मैं आप लोगों को चार चार चैप्टर कंप्लीट करा दूंगी। बस आप लोग टेंशन फ्री रहिए, आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ाते रहिए। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में समझाई, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। कोई भी डाउट हो तो भी आप लोग कमेंट में लिख कर पूछ ले, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कन्फ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी अगर अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके।
और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।